गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज के the Hindu Editorial Vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज का जो पहला एडिटोरियल दिया गया है उसका हेडिंग है Covid shield on the new CM of Uttarakhand. पहला जो एडिटोरियल दिया गया है ये उत्तराखंड में राजनीतिक उथल-पुथल के बारे में दिया गया है। वहाँ के जो सीएम है, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है, उनको भी चेंज कर दिया गया है, तो उसके बारे में दिया गया पहला एडिटोरियल। इंपॉर्टेंट तो नहीं है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, फिर भी आप वोकैब पॉइंट ऑफ व्यू से, पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वोकैबुलरी। आज का जो पहला वर्ड है वो है एग्रावेटेड। एग्रावेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एग्रावेटेड का मतलब होता है कोई पहले से ही प्रॉब्लम है, ऑलरेडी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, समस्याएँ हैं, और स्थिति का, किसी भी स्थिति का और ज़्यादा, उन प्रॉब्लम्स का और ज़्यादा से बिगड़ जाना, और ज़्यादा बढ़ जाना, किसी भी स्थिति का बिगड़ जाना या बिगाड़ देना सिचुएशन को, उसे बोला जाता है aggravated. If someone or something aggravates a situation, they make it worse. That is called aggravated. Synonyms आप देख सकते हैं irritate, exasperate, exacerbate, worsen. Antonyms है alleviate, improve, comfort और ameliorate. Example है stress and lack of sleep can aggravate the situation. कि यदि स्ट्रेस हम लेते हैं और कम यदि हम सोते हैं तो ये स्थिति को और ज़्यादा से बिगाड़ देगा, हमारी सेहत को क्या कर देगा, खराब कर देगा। अगला हमारा शब्द है अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जो आज से पहले कभी घटित ना हुई हो, उसे हम हिंदी में बोलते हैं अभूतपूर्व या अद्वितीय, और इंग्लिश में उसे बोला जाएगा unprecedented. If something is unprecedented, it has never happened before, that is called unprecedented. Synonyms आप देख सकते हैं अनपैरेलल्ड, नोवल, सिंगुलर और अनयूजुअल। एंटोनिम्स है ट्रेडिशनल, फैमिलियर, ऑर्डिनरी और टिपिकल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं the loss of life and property was unprecedented in the last earthquake. जो पिछली बार अभी भूकंप आया था उसमें जो जान माल की हानि हुई वो अभी तक की सबसे, मतलब इससे पहले इतनी इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी की या लाइफ की कभी भी हानि नहीं हुई थी। अगला हमारा शब्द है अडेप्ट। अडेप्ट वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। अडेप्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को, अ, किसी चीज़ के अनुकूल करना, मेल बिठाना, सामंजस्य बिठाना या फिर अनुरूप होना चीज़ों का, उसे बोला जाता है adapt. If you adapt to view to a new situation or adapt yourself to it, you change your ideas or behavior in order to deal with it successfully. That is called adapt. Synonyms आप देख सकते हैं adjust, modify, change और alter. Antonyms है disarrange, defective, infuriate और incapable. Example है he was quick to adapt himself to new system. मतलब, अ, वो एकदम से तेजी के साथ उसने क्या किया, न्यू, नया जो सिस्टम था उसके मुताबिक अपने आप को ढाल लिया, अपने आप को उसके अनुकूल बना दिया।
<clears throat> यहाँ से हमारा दूसरा एडिटोरियल शुरू हो रहा है, आप हेडिंग देख सकते हैं, mixed bag on Indian merchandise export exports, mixed bag on Indian merchandise exports. तो ये थोड़ी सी राहत भरी खबर है, जो हमारा एक्सपोर्ट है उसमें थोड़ा सा, उसमें थोड़ी सी मतलब वृद्धि हुई है, थोड़ा सा बढ़ा है, वो इंक्रीज हुआ उसमें एक्सपोर्ट में हमारे। तो इसके रिगार्डिंग कही गई है बातें। ये इकोनॉमी पे बेस्ड है, इंपॉर्टेंट ये एडिटोरियल है, इसको आप जरूर करके पढ़िएगा। कुछ एक आंकड़े भी दिए गए हैं, वो आप देख लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं दूसरे एडिटोरियल का। पहला जो वर्ड है वो है एमिड। एमिड वर्ड यहाँ पे प्रीपोजिशन की तरह यूज हुआ है। एमिड का मतलब होता है किसी भी बात के बीच में, के दौरान या के मध्य में, उसे बोला जाता है एमिड। इन मिडल ऑफ और among something, that is called amid. Synonyms आप देख सकते हैं अमंग, बिटवीन, एमिड्स्ट और ड्यूरिंग। एंटोनिम्स है बियॉन्ड, आउटसाइड, सेपरेट और इंडिपेंडेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he resigned amid allegations of financial impropriety, कि उसने जो फाइनेंशियल जो अनियमितताएं थी उसके कारण उस पर इस तरह के आरोप लगे कि उसने कुछ गड़बड़ किया है फाइनेंस में, पैसे के लेन देन में। तो इसलिए क्या किया उसको, आ, क्या करना पड़ा, उसे रिजाइन करना पड़ा अपने पद से, उसको त्याग पत्र देना पड़ा। <clears throat> अगला हमारा शब्द एनोमलस। एनोमलस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एनोमलस का मतलब होता है सामान्य से भिन्न होना, थोड़ा अलग से होना चीजों का, बेमेल या असंगत, असामान्य, तो उसे बोला जाता है anomalous. Anomalous. Something that is anomalous is different from what is usual or expected, that is called anomalous. Anomalous के सिनोनिम्स है abnormal, irregular, peculiar और unusual. Antonyms है normal, regular, usual और common. Antonyms है anomalous word के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the inhabitants. Inhabitants होता है किसी स्थान पे, किसी जगह पे रहने वाला निवासी व्यक्ति, जो वहां के लोग होते हैं उन्हें इनहेबिटेंट्स बोला जाता है। The inhabitants suffered an anomalous weather. जो इनहेबिटेंट्स थे वहाँ के, जो निवासी थे किसी स्थान के, उन्होंने क्या किया, वो जो वेदर फेस कर रहे थे वो कैसा था, सामान्य से भिन्न था, अलग था, क्योंकि जो usually still and stable air, जो हवा थी वो यूजुअली क्या थी, बिल्कुल एकदम स्थिर थी, एकदम शांत थी, तो ऐसा नहीं होता होगा। तो वो कैसा, किस तरह से था वहाँ के लोगों के लिए, एक असामान्य बेमेल क्या था, वो वेदर था। अगला हमारा शब्द है प्रोटेक्टेड। प्रोटेक्टेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रोटेक्टेड का मतलब होता है ऐसी कोई गतिविधि, ऐसा कोई काम जो तय समय से अधिक समय तक चले, लंबे समय तक रहने वाला, दीर्घकालीन, उसे बोला जाएगा protected. Something usually something unpleasant that is protected last a long time, especially longer than usual or longer than you hoped, that is called protected. Synonyms आप देख सकते हैं लेंदी, प्रोलॉन्ग्ड, एक्सटेंडेड और लॉन्ग। एंटोनिम्स है फास्ट, अब्रप्ट, लिटिल और शॉर्ट। एंटोनिम्स है प्रोटेक्टेड वर्ड के।
एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the court case was so protected that one of the जजेस डाइड ऑफ ओल्ड एज, कि कोई केस चल रहा था वो इतना लंबी अवधि तक चला कि जो, अ, फैसला सुनाने वाली जो जजों की ज्यूरी थी उसमें से एक जज की जो है वो फैसले सुनाने से पहले ही जो है क्या हो गई, ओल्ड एज के कारण मृत्यु हो चुकी थी। अगला हमारा शब्द है रोबस्ट। रोबस्ट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। रोबस्ट का मतलब होता है मजबूत, मजबूती के साथ मजबूत स्थिति में होना, एकदम बिल्कुल स्वस्थ होना, यदि हम व्यक्ति की बात लेते हैं, या अच्छी स्थिति में होना, उसे बोला जाएगा robust. Someone or something that is robust is very strong and healthy, that is called robust. Synonyms आप देख सकते हैं strong, powerful, sturdy और vigorous. Antonyms है robust के weak, feeble, delicate और frail. Example आप देख सकते हैं, he was always the robust one, physically strong and mentally sharp, कि वो हमेशा कैसा रहा है, एक मजबूत, मजबूत हस्त, अ, मतलब स्वस्थ वो व्यक्ति रहा है, हट्टा कट्टा व्यक्ति, जो कि फिजिकली तौर पर और मेंटली तौर पर बिल्कुल एकदम स्वस्थ और एकदम बिल्कुल ठीक है। अगला हमारा शब्द है प्रोपेलिंग। प्रोपेलिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रोपेलिंग का मतलब होता है किसी भी चीज को, अ, फॉरवर्ड डायरेक्शन में धकेलना, मतलब आगे की तरफ धकेलना, या किसी भी चीज को उत्साहित करना, प्रो-, प्रेरित करना, आगे बढ़ाना, आगे बढ़ना, उसे बोला जाता है propelling. To propel something in a particular direction means to cause it to move in that direction, that is called propelling. Synonyms आप देख सकते हैं प्रोपल्सिव, पुशिंग, इम्पेलिंग और लॉन्चिंग। प्रोपल्सिव, पुशिंग, इम्पेलिंग और लॉन्चिंग। एंटोनिम्स है अनडायनेमिक, डल, ऑफ और स्टैटिक। इसके एंटोनिम्स है प्रोपेलिंग वर्ड के। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the tiny rocket is attached to the space spacecraft, मतलब जो आसमान में स्पेसक्राफ्ट जाता है उसके साथ क्या लगा था, एक टीनी मतलब छोटा सा रॉकेट लगा था। And is design to propel it towards Mars. वो किस तरह से डिजाइन किया गया था कि उस जो स्पेसक्राफ्ट को है वो मार्स की तरफ जो है वो आगे धकेले, आगे तरफ, आगे की तरफ उसको बढ़ाए। अगला हमारा शब्द है क्वाड्रुपल्ड। क्वाड्रुपल्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। क्वाड्रुपल्ड का मतलब होता है किसी भी चीज में चार गुना वृद्धि होना, फोर फोल्ड या चार गुना वृद्धि होना, किसी चीज में बढ़ोतरी होना, उसे बोला जाता है quadrupled. If someone quadruples an amount और if it quadruples, it become, it becomes four times bigger, that is called quadrupled. Synonyms आप देख सकते हैं फोर फोल्ड, फैक्टर, फोर फोल्ड और फोर टाइम। एंटोनिम्स है सिंगल और डिक्रीज, इसके एंटोनिम्स हैं क्वाड्रुपल्ड वर्ड के। एग्जाम्पल आप देखते हैं, China seeks to quadruple its income in 20 years, कि चाइना जो है वो क्या देख रहा है, अपनी जो 20 सालों में जो इनकम है उनकी जो <clears throat> राष्ट्रीय आय उसको क्या कर रहा है वो, मतलब चार गुना बढ़ाने की कोशिश कर रहा है अगले 20 सालों में।
अगला शब्द है बोल्स्टर्ड। बोल्स्टर्ड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बोल्स्टर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज, किसी भी चीज को बढ़ावा देना, सहारा देना या प्रोत्साहित करना, किसी चीज को सपोर्ट करना, एनकरेज करना, उसे बोला जाता है बोल्स्टर्ड। टू सपोर्ट और encourage somebody और something to make something stronger, that is called bolstered. Synonyms आप देख सकते हैं रीइंफोर्स्ड, बैक्ड, प्रॉप, प्रॉप्ड और सपोर्टेड। एंटोनिम्स है अबेट, डैमेज्ड, डेमोलिश और डिस्ट्रॉय। एग्जाम्पल देख लीजिए, the country is free to adopt policies to bolster its economy, कि जो देश है वो एकदम फ्री है इस तरह की पॉलिसीज फ्रेम करने में, इस तरह की पॉलिसीज नीतियां लाने में, जिससे कि हमारी इकोनॉमी जो है, इकोनॉमी जो, इकोनॉमी जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसमें किसी तरह की वृद्धि हो, उसे बूस्टअप मिल सके। अगला हमारा शब्द है एपेटाइट। एपेटाइट वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एपेटाइट का मतलब होता है किसी तरह के किसी चीज को हमारी प्राप्त करने की कोई इच्छा, भूख, क्षुधा या लालसा, उसे बोला जाता है appetite. Someone's appetite for something is their strong desire for it, that is called appetite. Synonyms आप देख सकते हैं हंगर, डिजायर, कार्विंग और थ्रस्ट। एपेटाइट के एंटोनिम्स है डिसलाइक, अवर्जन, हेट और डिसगस्ट। एपेटाइट के एंटोनिम्स हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, so you curb your appetite, don't skip the first meal of the day. कि यदि आपको अपनी भूख शांत करनी है, क्षुधा आपको शांत करनी है, मतलब आपको लगे कि आपको ज़्यादा भूख ना लगे, तो हमारा जो फर्स्ट मील होता है, मतलब हमारा जो ब्रेकफास्ट होता है, उसे हमें स्किप नहीं करना होगा। अगला हमारा शब्द है एग्जैसरबेटेड। एग्जैसरबेटेड वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एग्जैसरबेटेड आज की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है। एग्जैसरबेटेड का मतलब होता है किसी भी स्थिति का कोई वर्स, कोई कंडीशन है, स्थिति है पहले ही, तो उसका और ज़्यादा से बिगड़ जाना, खराब हो जाना, खराब कर देना किसी चीज़ को, उसे बोला जाता है exacerbated. If something exacerbate, exacerbates a problem or bad situation, it makes it worse. That is called exacerbated. Synonyms आप देख सकते हैं aggravated, worsened, increased और worsen. Antonyms है eased, assuaged, alleviated और appeased. इसके antonyms हैं exacerbated word के। Example देख लीजिए, He manage, uh, if management forces its view, it will only exacerbate the conflict with the labor union. कि जो मैनेजमेंट है टॉप लेवल पे जो पॉलिसीज फ्रेम करते हैं, जो मैनेजमेंट है, अगर उन्होंने ज़बरदस्ती अपने जो, अ, व्यूज़ हैं वो या अपनी कोई इस तरह की कोई नीतियां हैं वो ज़बरदस्ती थोपने की कोशिश की, तो वो क्या है, स्थिति को और ज़्यादा बिगाड़ देगी। मतलब उनके और जो लेबर यूनियन है उनके बीच जो है कन्फ्लिक्ट जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो आज के the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.